नमबर वन चानल के नमबर वन सो शाज़िश में आपका स्वागत है मैं हूँ आपके साथ सपना शुक्ला आज बात सबसे पहले इसराइल की रिपोर्ट है कि इसराइल ने युद्ध की कई बातों को छुपाया है दुनिया से दावा किया जा रहा है कि हमाज से लड़ते हुए इसराइल के इतने ज्यादा सैनिक मर गए है कि सही आंकडे तक नहीं जारी किये जा रहे है रिपोर्ट तो ऐसी भी है कि इसराइल ने जितने सैनिकों के मरने की बात मानी है उससे दस गुना ज्यादा फौजीयों की मौत वहां हुई हथियारों के मामले में इसराइल को दुनिया का एक बहुत ताकतवर मुल्क माना जाता है इस्राइल का Aero Air Defense इतना ताकतवर है कि इस्राइल दावा करता है कि अगर 2000 किलोमेटर दूर से भी कोई मिसाइल इस्राइल की तरफ लॉंच होती है तो मिसाइल लॉंच होते ही इस्राइल का Air Defense सिस्टम एक्टिव हो जाता है जब तक इस्राइल अपनी Air Force के माध्यम से घाजा पटी पर बंबार्डिंग करता रहा तब तक इस्राइल के सैनिकों के मारे जाने की संख्या का अंक डाल लगबग इस्थिर रहा लेकिन जैसे इस्राइल ने अपना Ground Operation शुरू किया इस्राइल के सैनिकों के मौतों की संख्या लगातार बढ़ती गई लेकिन अब जो समचार फिलिस्थिन के अकबार चाप रहे हैं उससे ऐसा लग रहा है कि इस्राइल की सेना और इस्राइल की सेरकार इस्राइल के सैनिकों की मौत के आंखुनों को छुपा रही है फिलस्तीन क्रोणिकल नाम के एक अख़ार ने इसरेल के मिलिटरी सिमेट्री यानि इसरेल के सैनी को गुदफन किया जाता है उस जगे के डिरेक्टर डेविड वार्नर बरूज का एक इंटर्व्यू छपा है इस इंटर्व्यू में इस्रेल की मिलिटरी सिमिटरी के डिरेक्टर डेविड बॉर्नर ने कहा है कि इस्रेल के अंदर हर घंटे एक इस्रेली सैनिक का शब कब्रिस्तान में दफन होने के लिए आ रहा है इस इंटर्वियो को फिलिस्तीन के अरब देशों के अकबारों ने हाथों हाथ लिया और ये दावा किया कि इसरेल के सैनिकों की मौत का आखड़ा आधिकारिक आखड़े से कहीं ज्यादा है जेरुसलम के पश्चिमी इलाके में माउंट हरजल कब्रिस्तान है और यहाँ पर इसरेल की सेना में काम करने वाले सैनिकों को दफनाया जाता है मिडल एस्ट मौनिटर नाम की एक और न्यूज वेबसाइट में इस कब्रस्तान के डिरेक्टर डेविट ओरेम का बयान छपा है पिछले 48 घंटे में 50 इसरेली सैनिकों को दफनाया गया है यह चौका देने वाली बात है क्योंकि इसरेल ने दावा किया है कि 7 अक्टूबर से अब तक इसरेल के करीब 400 सैनिक मारे गये हैं इनमें से करीब 80 सैनिक घाजा के ग्राउंड ओपरेशन में मारे गये हैं करीब 10 सैनिक लेबनन के बॉर्डर पर हेजबुला से लड़ते हुए मारे गये हैं और 300 से जादा सैनिक 7 अक्टूबर और उसके बाद एक हफ़ते तक इसरेल के अंदर हमास के आतंकवादियों से सीधे लड़ते हुए मारे गये हैं लेकिन फिलिस्तीन के अकवारों का दावा है कि ग्राउंड ओपरेशन में इसरेल के सैनिकों के मारे जाने की संख्या आधिकारिक आंखनों से कहीं जादा है अगर इस्रेयल के मिलिटरी सिमिटरी यानि सैनिक अबरिस्तान के डिरेक्टर डेविड वारेन के आँकुनों को सही माने और इस हिसाब से अनुमान लगाएं कि हर घंटे में एक सैनिक की मौत हो रही है तो इस्रेयल के ग्राउंड ओपरिशन को लगभग 30 दिन हो चुके हैं एक दिन में 24 घंटे होते हैं यानि 30 दिन में 720 घंटे होते हैं अगर इस्रेयल के सैनिक अबरिस्तान के डिरेक्टर के मुताबिक हर घंटे में एक सैनिक की मौत हो रही है तो इसका मतलब ये है कि अब तक Ground Operation से 30 दिनों में 720 सैनिकों की मौत हो चुकी है ये सिर्फ एक अनुमान है इसकी पुष्टी नहीं की जा सकती है इतना ही नहीं हेजबुल्ला ये दावा करता है कि लेबनान के बॉर्डर पर जो जंग चल रही है उसमें हेजबुल्ला के 80 लड़ा के मारे गए है जबकि इसरेल के गरीब 10 सैनिक मारे गए है जबकि हेजबुल्ला को सपोर्ट करने वाले देश इरान के सरवुच नेता खामनेई भी ये बयान जारी कर चुके है इसरेल के ज्यादा सैनिक मारे गए है अब ऐसे में सवाल ये उडता है कि क्या वाकरी में इसरैल की सेना अपने मारे गय सैनिकों के आखणों को छुपा रही है इसरैल की सेना प्रोपागंडा वॉर में हमेशा सबसे आगे रहती है और आज भी इस्रेयल और हमास के युद में अगर देखा जाये तो हमास के पक्ष में बात करने वाले गाजा पट्टी के फिलिस्तीनी पत्रकारों के हालत बहुत ज्यादा खराब है। इस्रेयल की सेना अपनी फकड को मजबूत कर रही है। और जहां तक इस्रेयल के सैनिकों के मारे जाने की संचा का सवाल है तो यहां एक और बात जाननी जरूरी है कि इस्रेयल के डिफेंस फोर्स खुद को एक सुपीरियर आर्मी यानि सर्वश्रिष्ट सेना की दरफ और ऐसे में वो कभी नहीं चाहेगी कि वो अपने सैनिकों की मौत के ऐसे आंकड़े पेश करें जो दुश्मनों के मुकाबले ज्यादा हो। लेकिन यहां पर नोट करने वाली बात ये भी है कि इस्रेयल की के सैने नीती है कि वो हमेशा दुश्मन के दस गुना आदमी ज्य यानि घाजा में एक बहुत बड़ा नरसंगार हो रहा है लेकिन उसके बाद भी अमेरिका के नैशनल सेक्योर्टी काउंसिल के प्रवक्ता जॉन किर्वी ने पत्रकारों के सामने एक प्रेस कॉन्फरेंस में ये कहा है कि घाजा पट्टी में कोई नरसंगार नहीं हो रहा ह ये पूरा बयान आपको सुनाएंगे और इसके आगे आपको ये भी बताएंगे कि कैसे जॉर्डन भी घाजा पट्टी के जख्मों पर नमक छिड़क रहा है लेकिन सबसे पहले अमेरिका के उस पाखंड के बारे में बताना जरूरी है जो बिल्कुल साफ नजर आ रहा है हजारों मौथों के बाद भी अमेरिका इसे नरसंगार नहीं मान रहा है ये अमेरिका के दोहरे मापदंडों का बुक टेक्स्ट एक्जाम्पल है मलेशिया के प्रधानमंत्री अनवर इब्राहिम ने कहा है कि योकरेन की घटनाओं को नरसंगार मानना और गाजा पट्टी की मौतों को नजर अन्दास करना वैश्विक पाखंड है दूसरी तरफ अगर देखा जाया तो अब तक घजा पट्टी के अंदर 30,000 से ज़्यादा लोग गायल है और घजा पट्टी के अस्पतालों की हालत क्या है ये पूरी दुनिया को नजर आ रही है जूर्डन ने घजा पट्टी के गायल लोगों के लिए एजिप्ट के अंदर एक फील्ड हॉस्पिटल बनाया है किंग अबदुल्ला के बेटे खुद इस अस्पताल की निगरानी करने के लिए गया लेकिन आपको जान कर हैरानी होगी कि इस फील्ड हॉस्पिटल में मातर 40 बेट है जबकि घजा के अंदर 30,000 से ज्यादा लोग गायल है और इन हालातों में एक फील्ड हॉस्पिटल में मातर 40 बेट का इंतजाम लोगों के साथ एक प्रूर मजाक है एकि बना अक्तर बाक्ष ये जए लोगों के जाला रूर में ए당 के लिए लोगों को ताइमनि को तेक बनात ओूर प्रूरिय ओने के डिए्जा में लोगना को जखने में लोगों को तेदिए इस्रेल अपनी टेक्निकल सुपेरियरिटी की वज़े से अजय है पिछले हफ्ते इस्रेल ने हमास की ताकत को इस कदर निस्तो नाबूद किया था कि पिछले हफ्ते 72 घंटे में इस्रेल की राजधानी तेल अवीब पर एक भी मिसाइल अटेक नहीं हुआ था और जब 100 मौर को तेल अवीब पर एक मिसाइल अटेक हुआ तो जहां से मिसाइल अटेक हुआ उस राकेट लाँचर को भी घंजा के अंदर जाकर इस्रेल ने दबा कर दिया ये इस्रेल की ताकत है हमास के प्रवक्ता अबू उबैदा की माने तो हमास के लड़ाकों ने इसरेल के 350 से ज्यादा बखतरबंद गाडियां और टैंकों को उड़ा दिये हैं हमास का दावा तो ये है कि इसरेल के 150 मरकाबा टैंक उड़ा दिये गए हैं हमास तस्वीरे भी जारी कर चुका है लेकिन फिर भी हमास की पकड़ घाजा से इसलिए धीली पड़ चुकी है क्योंकि हमास के बड़े-बड़े हेड़कोंटर पर इसरेल ने टैंक चड़ा दिये हैं इसरेल ही नहीं अलशिफा अस्पताल में काम कर चुके डॉक्टर भी ये मानते हैं कि अलशिफा में हमास का हेड़कोंटर हो सकता है Times of Israel अकबार ने ये दावा किया है कि France 24 नाम के एक News Channel पर एक बिर्टन के डॉक्टर ने इंटर्वियू दिया है कि अलशिफा अस्पताल में काम करने वाले इस ब्रीटिश डॉक्टर का दावा है कि अलशिफा अस्पताल में कई ऐसी जगहें थी जहां पर उसे जाने के लिए मना किया गया था ये कहा गया था अगर वो वहां प्रतिबंधित क्षित्र में जाएगा तो उसे गोली लग सकती है टाइमस ओफ इजरेल ने दावा किया है कि अलशिफा अस्पताल के अंदर हमास का हेटवाटर होने का दावा करने वाले बिटिश डॉक्टर ने अपना नाम नहीं बताया क्योंकि उसे डर है कि ऐसा करने पर गाजा के अंदर मौझूद उसके सहयोगियों को हमास मार सकता है अलशिफा अस्पताल में काम करने वाले इस ब्रिटिश डॉक्टर ने आगे कहा कि सावधान किये जाने की वज़ा से मैं घाजा के अलशिफा अस्पताल के प्रतिबंधित श्यत्रों से दूर रहा लेकिन मैंने कुछ संदिद से नजर आने वाले ऐसी लोगों को अस्पताल में हार समय अंदर और बाहर जाते देखा था जो चिकित्सा कर्मी नहीं थे ये लोग अस्पताल के बेस्मेंच के अंदर जाते थे The first time our forces entered the Shifa complex, they went in with a bomb sniffing dog and they discovered a truck full of ammunition. After revealing the shaft by the D9, they saw a circular opening and they couldn't see all the way down at the time but further investigations and tools lowered down it revealed that this is a 10 meter deep shaft that leads to a corridor. At the end of that corridor there is a blast proof door with a shooting hole at the top of it and our forces after making sure that all defense mechanism are dismantled have opened that door that leads to another door that goes deeper into the complex. The understanding that this tunnel goes under the hospital Israel Defense Force ने इस ब्रिटिश डॉप्टर के इंटर्व्यू को आधार बनाते हुए एक पर फिर कहा है कि इस इंटर्व्यू से साबित होता है कि अल्शिफा अस्पदाल का इस्तिमाल हमास के आतनक्वादियों के द्वारा हेड़ प्वार्टर की धरक किया जा रहा था.